नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News. मैं हूं आपके साथ राजनंदनी शर्मा। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबरों के साथ। नैनवा कस्बे में देर रात मंदिर में चोरी का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि अज्ञात चोरों ने मंदिर से दो पीतल के घंटे चुरा लिए, जिस पर मंदिर समिति ने अज्ञात चोरों के खिलाफ थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई और घंटे बरामद करने की मांग की है। प्रतापगढ़ के मगरोड़ा गांव में इस जमीन विवाद का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि इस विवाद को लेकर हुए खूनी संघर्ष में एक ही परिवार की तीन महिलाएं सहित छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची, लेकिन आरोपी फरार हो चुके थे। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। नैनवा थाना क्षेत्र के भावपुरा में खेत पर सरसों निकालते समय युवक के साथ हादसा हो गया। आपको बता दें कि युवक का हाथ थ्रेसर की चपेट में आ गया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं मौके पर मौजूद परिजनों ने युवक को समय रहते बचा लिया। सराड़ा में उपखंड अधिकारी के समक्ष जितेंद्र पाल मेघवाल ने कथित उच्च जाति के आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों ने निर्मम हत्या के विरोध में मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। आपको बता दें कि ज्ञापन में हत्यारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की है। इस घटना से संपूर्ण अनुसूचित जाति समाज में दहशत का माहौल है और आक्रोश व्याप्त है। ब्यावर में दलित शोषण मुक्ति मंच ने प्रदेश में दलित वर्ग और महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने की मांग की है। वहीं मंच में पदाधिकारियों ने प्रदेश के सीएम के नाम उपखंड अधिकारी को ज्ञापन सौंपा। आपको बता दें कि एसडीएम को दिए गए ज्ञापन में प्रदेश भर में घटित दलित अत्याचारों की घटनाओं का जिक्र करते हुए शीघ्र ही इस प्रकार की घटनाओं पर रोक लगाने के लिए कठोर उपाय करने की मांग की गई है। आसपुर के बड़ौदा के पास एक बाइक और कार की टक्कर हो गई। आपको बता दें कि बाइक सवार गंभीर रूप से घायल हो गया है। वहीं तत्काल युवक को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां पर उसका प्राथमिक उपचार के बाद उदयपुर रेफर कर दिया गया। मोज़माबाद के गाड़ोदा स्थित एसडीआरएफ बटालियन मुख्यालय पर प्रथम अंतर कंपनी खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। आपको बता दें कि 10 दिन चलने वाली खेल में फुटबॉल, क्रिकेट, वॉलीबॉल, हैंडबॉल, गोला विभिन्न प्रकार के खेल हैं। वहीं इन प्रतियोगिताओं का उद्घाटन आईपीएस पंकज चौधरी ने किया। मांगलियावास में कामधेनु सेना को सूचना मिली कि हालिया ग्राम के रास रोड सांवरिया होटल के पास एक गौमाता का पीछे वाला पैर फ्रैक्चर हो गया, जिसे स्थानीय गौसेवक चार पांच दिन लगातार कंपाउंडर बुलाकर इलाज करवा रहे हैं, मगर गौमाता का पैर ठीक नहीं हुआ तो सरपंच ने तुरंत प्रभाव से गौमाता को उच्च स्तरीय इलाज के लिए गौ चिकित्सालय भिजवाया, जहां गाय का इलाज जारी है। विजयनगर में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की विधानसभा में बजट चर्चा में सरकारी महाविद्यालय खोलने की घोषणा की थी। इस घोषणा के बाद ग्रामीण क्षेत्र में खुशी की लहर दौड़ गई, तो वहीं लोगों ने सरकारी कॉलेज खुलने पर विधायक राकेश पारीक का आभार भी व्यक्त किया है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।